नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आपका टीशी टेलर चैनल में दोस्तों इस वीडिये में हम आपको बताएंगे कुछ कमाल की टिप्स और ट्रिक्स जिनको आप फॉलो करेंगे तो आपको बहुत ही हिल्प मिलेगी ओके तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं तो फर्स्ट ट्रिक यह है कि अगर आपको जब भी बहुत ज़्यादा मोटा कपला आए बहुत ज़्यादा ओबर और आपकी मसीन नहीं चल लए उस टेम तो आपको जो आउसिलना जरूरी है तो आप एक ट्रिक का यूज कर सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखाता है तो फिर इसको डबल कर दिया अब मालेजिया मोटा इतना आ गया तो आपको निकालना है यहां से और कभी के दर ऐसा होता है कि गांठी टाइप का मोटा आ जाता है और ओके तो यह नहीं तूट रही फिर भी मैं आपको ट्रिक बदा देता हूं आगर नहीं तूट रहा सिट है आपकी मालेजीया चल नहीं रहे बिल्कुल भी और टाप दे रही है या फिर ढूट रही है तो जो आगे का हिस्साब इसको कुछ के दबादेंड अब हाजत से ऑप इसको निगाल सकते हैं पहीये से यह हां से चलाएंगे और आपकी मसीन बिल्कुल ही निकल जाएगी तो आपका धागा नहीं काटेगा यह मतलब यह दागा फोड़ा नहीं है बन्ना मैं आपको दिखा देता यह ट्रिक बहुत अच्छे और काम करती है तो फास्ट इस्टेम में अगर आपकी कभी भी यह इस प्रिक टेशूल कपड़ा है और यह रवड़ की तरह तो अब इसमें अगर सिलाएं लगाना हो तो किस तरीके से लगाएंगे सबस्पहले हम सिंपल सिलाएंगे और देखेंगे दाना बगरा दे रही है नहीं दे रही है तो उके यह नहीं चल लए है यानि कि देखें कितना ज्यादा यहां पर टाप बगरा दे रही है ऐसे कपड़े क्या होता है कभी कतार आते हैं तो अब इसके लिए हम मिस्ट्री के पास यह खुश सिटिंग करेंगे मसीन की कहीं और ज़्यादा खराब हो जाए तो इससे बड़ अगर सिलाई लगा रहे हैं इसके लिए तो थोड़ा सा है लेकिन आप इस पे अगर होजरी का कपड़ा है तो नाहीं चलाएं तो बहतर है क्योंकि होजरी के कपड़े पे आपकी सिलाई तो चल जाएगी पर कट जाता है कपड़ा बाद में यह प्रब्लम आती है लेकिन फि यह देखे कितनी ही सिलाई लगी है अब बाद में इसका कागच को नोश देना है और यह आपकी सिलाई लग गई लगई ओके तो दूसरी ट्रिक यह है अब बात करते है तीसरी चीज़ की माल लेजिए आपको जो है गेदर बगएर डालना है यह तो आप ऐसे भी डाल सकते ह हास से आपको बूट लेने की जरुवत नहीं है इसका जो बूट आता है बहुत से लोग बूट लेते हैं तो अगर आप नहीं लेना चाहते हैं या फिर आपको बूट से प्रॉब्लम होती है तो इस तरीके से गेदर डाल सकते हैं तो दिखें ये गेदर ही पड़ी है अब अगर इससे आपको problem होती है तो एक तरीका और भी है तो दिखें यहां पर बूट उठाना है और यह बड़ी वरी सुई लेना है और यहां पर किनारे पर लगा देना है लगाने के बाद इस तरीके से रखना है और आप गेदर पड़ने लगेगी शिलाई बड़ी कर लेना है पांच नमबर फे देखिए यह गेदर होती है बिसकलिए अगर हांसे डालेंगे तो यह पलेटे होती है थोड़ी छोड़ी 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 सी पलेटे बन जाती है पर ये जो है ये गेदर ही होती है अगर इसको आपको महिन डालना थोड़ा सा और तो टेंसंतार थोड़ा सा और टाइट कर दें थोड़ी देर के लिए और ये और ज्यादा गहरी कर देगी और बाद में सही कर ले सकते हैं तो इस तरीके से आप देखे ये गेदर डाल सकते है तो तीश्री टृक ही यह बहूत ही कमाल کی तो इस तरीके से बाद में इसको निकाल देना है अब बात करते हैं ओवरलाक की टृक की तो ये ओवरलाक मा लेजें यहाँ पर है और यहाँ पर का अगर आपकी धागा खतम होगा नीचे का कहीं का भी थोड़ा सा रह गया तो इस तरीके से आप जिए दिखे नीचे का धागा है बड़े वाले लूपर का तो यहाँ पर आप इसको ढाल सकते हैं इस तरीके से इसमें सिरफ आपको गांठ लगाना है ऐसे करके एक और तो काट देना है और यह समझ लिजए हो यहां पर कभी आप गांट लगा के डाल सकते हैं कोई भी दिक्कत नहीं आएगी तो यह वीडियो दोस्तों अच्छा लगाओ वीडियो को लाइक करें चैनल पर पहली बार और स्प्राइब कर वेल आइकन वो जरूर प्रेस कर लें फिर मिलते हैं एक नए वीडियो को साथ अब तक के लिए नमस्कार